मैं RITESH GIRI आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। बैंकिंग का एक छोटा सा डीआई हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं और लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से ये ARITHMETIC DI है आपका। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं आजकल जो एग्जाम हो रहे हैं उस एग्जाम में आपका डीआई जो आता है वो नए पैटर्न का आ रहा है। नए पैटर्न का डीआई कहने का मतलब आजकल ARITHMETIC DI का वेटेज बढ़ गया। ARITHMETIC DI ज़्यादा से ज़्यादा बैंकिंग एग्जाम में पूछा जा रहा है। इसके पीछे भी वजह है। 2017 से आप लोग देखिएगा तो 17, 18, 19 तमाम जितने भी पेपर हुए ARITHMETIC DI उसमें पूछा ही पूछा है, चाहे आपका प्री हो चाहे आपका मेंस हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और ये क्यों पूछा जा रहा है, तो बच्चे क्या करते हैं ना बैंकिंग वाले, वो चैप्टर नहीं बनाते हैं, जो मिसलेनियस चैप्टर होता है उस पर ध्यान नहीं देते हैं, उसको बनाते नहीं है। सिर्फ वो DI series simplification approximation quadratic equation यही पाँच छः टॉपिक पढ़ के चले जाते हैं एग्जाम, और एग्जाम भी क्वालिफाई कर जाते हैं। इसी वजह से आजकल उन नए पैटर्न में ARITHMETIC DI पूछा जा रहा है दोस्तों। और ARITHMETIC DI है क्या बेसिकली? ARITHMETIC DI जो चैप्टर से रिलेटेड डीआई होता है, जैसे बोट एंड स्ट्रीम चैप्टर से जो रिलेटेड डीआई होता है उसको हम लोग ARITHMETIC DI बोलते हैं। Speed time and distance chapter से जो रिलेटेड डीआई होगा उसको हम लोग ARITHMETIC DI बोलेंगे। टाइम एंड वर्क चैप्टर से रिलेटेड जो डीआई होगा उसको हम लोग ARITHMETIC DI बोलेंगे। प्रॉफिट लॉस से जो रिलेटेड चैप्टर से रिलेटेड डीआई होगा उसको हम लोग ARITHMETIC DI बोलेंगे। जो भी मिसलेनियस चैप्टर होता है आपका उससे रिलेटेड डीआई होता है उसको हम लोग ARITHMETIC DI बोलते हैं। तो छोटा सा एक डीआई है प्रॉफिट एंड लॉस का, वो हम लोग आज की क्लास में डिस्कस करने जा रहे हैं। और दोस्तों मैं एक चीज़ आपको बता दूं क्लियरली, कोई भी डीआई हो, चाहे पाँच क्वेश्चन हो, चाहे छः हो, चाहे सात हो, एक से डेढ़ मिनट, इससे ज़्यादा टाइम आपको सॉल्व करने में नहीं लगेगा। बस आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए दोस्तों। चलिए, तो पहला चीज क्या कर रहा है, given below is the line graph. इस वाले ग्राफ को क्या बोलते हैं, लाइन ग्राफ। देखिए लाइन की तरह ड्रॉ किया गया है तो इसको क्या बोलते हैं, line graph, which shows the cost price of five product as the percentage of mark price. Cost price कैसे दिया हुआ है, तो कॉस्ट प्राइस मार्क प्राइस के परसेंटेज के टर्म में दिया हुआ है दोस्तों। इस लाइन का मतलब क्या है, देखिए जैसे ए की बात कीजिए तो ए का परसेंटेज कितना दिया हुआ है, 90। इसका मतलब दोस्तों क्या है, अगर एमआरपी 100 होगा तो ए का जो सीपी होगा वो कितना हो जाएगा, 90। इस 90 का मतलब यह है cost price as the percentage of mark price. जैसे प्रॉफिट परसेंटेज 20 होता है तो 100 सीपी होता है, 20 का फायदा, वही यहाँ चीज दे रहा है। और यहाँ पे फिर वही चीज देखिए 80 है, तो इसका मतलब क्या है, अगर सीपी 80 हो जाएगा कब, जब एमआरपी आपका 100 होगा। ये किसके बारे में कह रहा है, बी के बारे में, किसके बारे में, ए के बारे में। ये क्लियर हुआ सबको, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब कह रहे हैं table shows the quantity of this five product sold. Table में क्या है, ये पांच जो प्रोडक्ट बेचे हैं उसका क्वांटिटी है दोस्तों। पांच जो प्रोडक्ट बेचे हैं उसका क्या है, क्वांटिटी है। तो पहला ए कितना बेचे हैं, आठ के जी, बी बारह के जी, सी नौ के जी, डी बीस के जी, ई पंद्रह के जी। तो क्वांटिटी कितना बेचा गया, यही है। चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number one, question number one क्या कह रहा है, if a discount of eight percent is applied on product है। देखिए दोस्तों आठ परसेंट का डिस्काउंट दिए तो सेलिंग प्राइस आप लोग बता सकते हैं मुझे, जब आठ का डिस्काउंट देंगे तो यहाँ पे सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, तो सेलिंग प्राइस हो जाएगा नाइन्टी टू। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब कह रहा है there is a profit of तीन सौ रुपया, तीन सौ का फायदा हुआ तो पहले कॉस्ट प्राइस तो ले लीजिए। कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, डायग्राम से देखिए नाइनटी, प्रॉफिट कितने का हुआ दोस्तों? तो प्रॉफिट दो का हुआ और दो का वैल्यू कितना दिया हुआ है? तीन सौ। तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा? 92 तो 92 का वैल्यू दोस्तों कितना हो जाएगा? तो तीन सौ बटा दो इंटू नाइन्टी टू। पर ये एक केजी का होगा। देखिए ऑन सेलिंग वन के जी तीन सौ का फायदा कितने पे हुआ? एक केजी पे। और हमको टोटल सेलिंग प्राइस निकालना है। क्या निकालना है? Total selling price of product है। तो टोटल बेचे कितना है ये तो देखिए, तो ए कितना बेचा हमने? आठ के जी। ए हमने कितना सेल किया है? तो आठ के जी। तो एक के जी का फायदा ये हुआ दोस्तों, तो आठ के जी का फायदा कितना हो जाएगा? तो यहाँ पे इंटू कितना कर देंगे हम लोग? यहाँ पे हम लोग इंटू एट कर देंगे। एट के जी के प्रॉफिट के लिए इंटू कितना कर देंगे? एट। तो यहाँ पे इंटू एट। अब देखिए दो से ये एट कटा कितने बार में? चार तीन बारह, तो दो जीरो लगा दीजिए। बारह को दो से करेंगे, बारह दूनी चौबीस, दो बारह, एक सौ आठ प्लस दो, एक सौ दस हो जाएगा दोस्तों। तो one one zero four zero, option number B. एक तो तरीका ये था। दूसरा तरीका यहाँ पे हमारे पास ये था दोस्तों कि हम लोग M2 से इसको क्या करते हैं, यूनिट डिजिट निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए तीन दूना छः, छः चौका चौबीस का चार, यूनिट डिजिट कितना आएगा? चार। उसके बाद जीरो क्या आएगा कोई फर्क नहीं पड़ता है, यूनिट डिजिट जो है आपका वो चार आ जाएगा। उसके बाद जीरो कुछ भी आएगा, जीरो पे बहस नहीं है, जीरो छोड़ दीजिए। जीरो छोड़ने के बाद जो यूनिट डिजिट आपका आ रहा है वो फोर आ रहा है। देखिए इसमें फाइव है, इसमें भी फाइव है, इसमें फाइव है, इसमें फाइव, ये एक इकलौता है जिसमें क्या है फोर। ये भी हम लोग कर सकते थे, पर मल्टीप्लाई बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, रहता था हम लोग लगाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चल रहे हैं। अब देखिए ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इसमें आपका मिक्सचर का भी कॉन्सेप्ट लगेगा, प्रॉफिट एंड लॉस का तो कॉन्सेप्ट लगना ही लगना है, इसमें आपका मिक्सचर एंड एलिगेशन का भी कॉन्सेप्ट लगेगा। तो कह रहा है चार के जी इंप्योरिटी मिला रहे हैं किसमें, प्रोडक्ट बी में। तो पहले दोस्तों प्रोडक्ट बी देखिए, तो प्रोडक्ट बी यहाँ पे हमें पता चलेगा प्रोडक्ट बी कितना है, बारह के जी है। कितना है, बारह के जी। बारह के जी में चार के जी मिला रहे हैं, तो किस रेशियो में मिलाया जा रहा है पहले ये देखिए। तो 12 केजी में हम लोग 4 केजी मिला रहे हैं, मतलब किस रेशियो में मिला रहे हैं, थ्री टू वन। तो एलिगेशन लगा सकते हैं, मिक्सचर बनना है तो एलिगेशन रेशियो किसमें मिला है हमने, थ्री टू वन। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए ये जो वैल्यू है बी की, तो बी का सीपी कितना है 80, ये प्योर फॉर्म ऑफ बी था और ये हमने कुछ ना कुछ क्या किया, मिक्स किया। तो मिक्सचर का कीमत कितना हो जाएगा दोस्तों, तो मिक्सचर का कीमत बोलिएगा जीरो हो जाएगा। मिक्सचर का कीमत कितना हो जाएगा, जीरो। वैसे भी दिया हुआ है फ्री ऑफ कॉस्ट, नहीं भी होता तो हमें अंडरस्टूड करना पड़ता है, कीमत तो है नहीं, जो इंप्योरिटी मिला रहे हैं, जो इंप्योरिटी मिक्स कर रहे हैं उसका कीमत कितना हो जाएगा, जीरो। अब मिडिल वाली वैल्यू निकालनी है तो कॉस्ट प्राइस निकल जाएगा मिक्सचर का। तो ऊपर का डिफरेंस लेते हैं और नीचे का सम। ऐसा क्यों करते हैं दोस्तों ये समझिए, ऊपर का डिफरेंस और नीचे का सम, ये काम हम लोग क्यों करते हैं, क्योंकि ये जो गैप होता है ना, ऊपर वाला जो गैप होता है, ये गैप इसी रेशियो में डिवाइड होता है जिस रेशियो में ये होता है। तो ऊपर का गैप कितना है, तो बोलेगा एटी का गैप है, और नीचे किस, किस रेशियो में, चार रेशियो में अस्सी बटेगा, तो एक में कितना हो जाएगा बीस और तीन में साठ, तो अस्सी माइनस बीस ये वैल्यू कितना हो जाएगा साठ, या जीरो प्लस साठ, साठ हो जाएगा। तो सीपी कितना हो गया हमारे पास, तो सीपी बोलिएगा साठ मिक्सचर का, और सेल कितना में किए हैं तो दस परसेंट डिस्काउंट पे बेचे हैं, कितने पे, तो कितने में सेल करेंगे नब्बे पे, मतलब दो रेशियो कितना हो गया तीन, सीपीएसपी का रेशियो दो रेशियो तीन, दो का सामान कितने में तीन पे, तो दोस्तों प्रॉफिट कितना हो गया पचास परसेंट। एक बार मैं फिर से समझा देता हूँ, प्योर फॉर्म जो मिक्स, जो प्योर बी था वो एटी रुपये का था, मिक्सचर मिला है जीरो रुपये का, थ्री टू वन रेशियो में मिला है क्योंकि बारह के जी में चार के जी मिला है, तो कॉस्ट प्राइस जो है वो साठ आया। साठ का सामान हमने कितने में सेल किया, साठ का सामान हमने सेल किया नब्बे में, तो कितना रेशियो हो गया, टू इज टू थ्री का रेशियो हो गया। टू इज टू थ्री का मतलब दोस्तों कितना हो गया, पचास परसेंट का हो गया। चलिए दोस्तों अब इसको एक बार हम लोग रेशियो से भी कर लेते हैं, रेशियो से भी इस क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करते हैं। चलिए बहुत सिंपल है, बहुत कुछ नहीं है। देखिए रेशियो से ना बहुत सिंपल है, मिक्सचर था इसलिए हमने मिक्सचर लगाए, रेशियो से भी इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। दोस्तों मुझे बताइए टोटल प्रॉफिट एंड लॉस के लिए हमको क्या चाहिए, टोटल सीपी और टोटल एसपी का रेशियो। तो यहाँ लिख देते हैं टोटल सीपी और यहाँ लिखते हैं टोटल एसपी। तो सीपी दोस्तों कितना है, तो बोलिएगा अस्सी, अस्सी रुपया का खरीद कर लाया है, कितना केजी लाया है, बारह केजी। तो ये टोटल कॉस्ट प्राइस हो गया, अस्सी रुपया का खरीद के लाया है और बारह केजी लाया है, तो एटी इंटू बारह टोटल सीपी। टोटल एसपी कितना हो जाएगा, तो टोटल सेलिंग प्राइस दोस्तों कितना हो जाएगा, तो टोटल सेलिंग प्राइस देखिए दस का डिस्काउंट दिया तो एक का सेलिंग प्राइस नब्बे। अब दोस्तों देखिए बारह केजी तो लेकर आए थे लेकिन चार केजी इंप्योरिटी मिला दिया, तो बेचेंगे कितना, तो बोलिएगा सोलह केजी सेल करेंगे, तो नब्बे इंटू सोलह कितना हो जाएगा टोटल सेलिंग प्राइस। अब देखिए काटना ही तो है, ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, आठ से कटाइए कितने बार में, दो, तो बारह और अठारह रेशियो कितना हो गया, two is to three, two is to three का मतलब दोस्तों कितना हो गया, पचास परसेंट, ऑप्शन नंबर सी। समझ आया? चलिए moving to our next question, question number three की तरफ हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री दोस्तों क्या कह रहा है, if the mark price per KG of product C and D, C और डी का मार्क प्राइस का रेशियो कितना दिया हुआ है, फोर इज टू फाइव। अब दोस्तों कहता यह है ना कि हम इसको 400 मान लेते हैं, इसको 500 मान लेते हैं और हम कैलकुलेशन कर लेते हैं। पर आगे क्वेश्चन पढ़िए, what will be the ratio, आगे हमको रेशियो ही निकालना है। तो जब 400 500 लेंगे और रेशियो लेंगे तो जीरो जीरो कट जाएगा, तो एक्स्ट्रा मेहनत हम क्यों करें 400 500 लेने में, हम इसको चार ही पाँच ले लेते हैं, चार और पाँच ही ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कह रहे हैं ना मार्क प्राइस सी और डी का रेशियो कितना है, चार और पाँच, तो रेशियो किसका निकालना है, कॉस्ट प्राइस का। तो चार का कॉस्ट प्राइस कितना होगा, तो चार का कितना है दोस्तों, सत्तर परसेंट, तो चार का सत्तर परसेंट ये किसका हो जाएगा, सी का। और यहाँ पे पाँच का डी पे देखिए तो डी का कितना है, नब्बे परसेंट, तो पाँच का दोस्तों कितना हो जाएगा, नब्बे परसेंट, ये डी का। लेकिन वर्ड यहाँ क्या लगा है, टोटल लगाया है, तो पहले सी और डी देखना पड़ेगा कितना केजी था। तो यहाँ पे सी हम देखिए, सी कितना केजी था, नौ केजी और डी बीस केजी है। सी कितना है, नौ केजी है और डी बीस केजी है, सी नाइन है और डी बीस है दोस्तों। तो एक केजी का ये रेशियो आया ना, और ये टोटल निकालना है तो ये नाइन से इधर गुना कर देंगे और इधर किससे मल्टीप्लाई करेंगे, बीस से, तो इधर नाइन से और इधर किससे हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, ट्वेंटी से। देखिए दोस्तों जीरो और जीरो और ये नाइन से नाइन कैंसिल हो जाएगा, चार से कटेगा पाँच, तो सात इस टू पच्चीस का रेशियो आ गया। दोस्तों रेशियो कितना आ गया, seven is to twenty five. Option number कितना है, ऑप्शन नंबर आप लोग बोलिएगा डी, यहाँ पे दिख नहीं रहा है, मैं दिखा देता हूँ, ऑप्शन नंबर डी कितना आ गया, seven is to twenty five. Clear है। Moving to our next question, आखिरी क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए कह रहा है if the cost price of product C and D is same, cost price C और डी का क्या है दोस्तों, सेम है, और प्रॉफिट हुआ है दस परसेंट का, दोनों पे दस परसेंट का प्रॉफिट हुआ है, प्रॉफिट जो हुआ है वो दोनों पे दस परसेंट का हुआ है, तो डिस्काउंट निकालना है, क्या निकालना है, रेशियो ऑफ डिस्काउंट निकालना है। तो पहले यहाँ लिख दीजिए सी यहाँ लिख दीजिए डी। हम लोग लेते हैं पहले एम आर पी, तो एम आर पी दोनों का सौ ले लेते हैं। तो दोस्तों सी पी कितना हो जाएगा, तो बताइए सी का सी पी यहाँ से डायग्राम से देखिए तो सेवेंटी, डी का देखिए तो कितना 90, और 10 का फायदा होगा तो सात रुपए का फायदा होगा, तो इसका सेलिंग प्राइस कितना 77, दस परसेंट सात सेवेंटी सेवन, इसका दस परसेंट नौ तो 99 हो जाएगा। ये डिस्काउंट यहाँ देखिए, यहाँ डिस्काउंट का वैल्यू हो गया तेईस रुपए का, और यहाँ डिस्काउंट का वैल्यू कितना हो गया एक रुपए का। क्लियर है। अब एक कंडीशन दिया हुआ है दोस्तों कि कॉस्ट प्राइस सेम है, कॉस्ट प्राइस क्या है सेम है, तो कॉस्ट प्राइस को सेम करने के लिए हमको इस रेशियो को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो इस रेशियो को नाइन से, ये वैल्यू ये वैल्यू सेम करने के लिए, और इस रेशियो को सात से। तो इस रेशियो को नौ से किए तो सारे वैल्यू को नौ से करेंगे और इसमें भी सारे वैल्यू को सात से करेंगे। तो अगर सेम नहीं होता तो रेशियो कितना हो जाता तेईस इस टू एक का, पर इसको बैलेंस करने के लिए नौ से गुना किए तो यहाँ कितना हो जाएगा नाइन और ये कितना हो जाएगा सेवन। तो यहाँ पे twenty three is to nine और सेवन का रेशियो, नाइन और सेवन से क्यों गुना किया दोस्तों, यहाँ तो डिस्काउंट तेईस का ही था, यहाँ वन का था, नाइन से इसलिए किए क्योंकि इसको सीपी सेम था, सीपी को सेम करने के लिए हमें बैलेंस करना पड़ा। तो ये कितना हो गया सत्ताईस दो और अट्ठारह और दो बीस, तो दो सौ सात इस टू सात का रेशियो आ गया। कितना रेशियो आ गया दोस्तों दो सौ सात इस टू सात, ऑप्शन नंबर ए। चलिए उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ आया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का, धन्यवाद।